अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं aslam alam और आप देख रहे हैं Gulf Xpert। दोस्तों, आप में से बहुत सारे भाइयों को शिकायत रहती है कि असलम भाई आप कमेंट का जवाब नहीं देते हैं। तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आप लोगों के कमेंट का जवाब देने वाला हूं। तो इस वीडियो के साथ में आखिर तक बने रहें, हो सकता है आपको आपके सवाल का जवाब मिल जाए। तो दोस्तों, हम वीडियो शुरू करते हैं और चलते हैं आज के पहले सवाल की जानिब। आज के पहले सवाल में हस्तीमल तेली ने लिखा है कि इंडिया से फ़्लाइट से आने पर रजिस्टर करना पड़ेगा क्या? इसका सवाल जो है कल वाली वीडियो से रिलेटेड है। कल वाली वीडियो मैंने आप लोगों को बताया था कि अब जो लोग अबू समरा के रास्ते से कतर जाएंगे तो उन लोगों को एक फ़ॉर्म फिलअप करना पड़ेगा ऑनलाइन। तो उसी के बारे में इस भाई ने सवाल किया है। तो मैं इनको कहना चाहूँगा कि इंडिया से अगर आप अबू समरा के रास्ते से जा रहे हैं तो ज़रूरत पड़ेगी, अगर आप फ़्लाइट से जा रहे हैं, डायरेक्ट फ़्लाइट से जा रहे हैं तो आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसी तरह नेपाल और बांग्लादेश, पाकिस्तान से अगर आप डायरेक्ट फ़्लाइट से जा रहे हैं तो आपको इस फॉर्म की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। एक और भाई ने लिखा है जिनका नाम दीपक कुमार है, भाई मेरा क्यूवीसी लेटर में नाम गलत हो गया था, वो सही होगा कि नहीं? एक मंथ से ज़्यादा हो गया, प्लीज़ रिप्लाई। देखिए, अगर आपका क्यूवीसी जो अपॉइंटमेंट है उसमें अगर नाम गलत हो गया है तो इसको जो सुधारने के लिए आपको कंपनी से कांटेक्ट करना पड़ेगा। आपकी कंपनी वाले ही इसको सुधार सकती है, इसको जो है दूसरा आदमी कोई नहीं सुधार सकता है। तो अपनी कंपनी से कहिए, ये कोई मुश्किल काम नहीं है, बहुत छोटा सा काम है, ये फ़ौरन हो जाएगा। आप कंपनी से कांटेक्ट कीजिए। अगले सवाल में सुबिनय डिंडा ने लिखा है, कतर इस्लामिक कंट्री है, अगर हिंदू लड़का जाना चाहे तो कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगा? देखिए दोस्तों, ये सवाल कुछ अजीब है, लेकिन इसको सोच रहा था इस सवाल को नहीं लेने के लिए, फिर भी मैंने ले लिया कि हो सकता है इस भाई की तरह और भी बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे कि कतर इस्लामी मुल्क है तो और भी लोग जा सकते हैं या नहीं जा सकते हैं। तो मेरे भाई, ऐसी कोई बात नहीं है। कतर में हर तरह के, हर कम्युनिटी के लोग काम करते हैं, चाहे वो मुस्लिम हो, नॉन मुस्लिम हो, सिख हो, ईसाई हो, बुद्ध हो, तो कोई भी कम्युनिटी का है तो वहाँ पर मिलजुल कर काम करते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। सबको जाने की इजाज़त है, सब वहाँ जा कर के काम कर सकते हैं, दो चार पैसे कमा सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। मैं भी कतर में बहुत दिनों तक काम किया हूँ और नॉन मुस्लिमों के साथ में रहा हूँ, कोई दिक्कत की बात नहीं। वहाँ पर जो है सब मिलजुल करके रहते हैं, एक साथ रूम में रहते हैं, खाना भी खाते हैं एक साथ में, कोई परेशानी की बात नहीं है। कतर में नॉन मुस्लिम ऐसे ऐसे पोस्टों पर काम करते हैं कि आप सोच भी नहीं सकते हैं, वहाँ से जो है वो लाखों रियाल कमाते हैं। इसी तरह कतर में बहुत सारे ऐसे नॉन मुस्लिम भाई हैं जिनकी खुद की कंपनी है, वो कतर में काम कराते हैं, लोगों को बाहर से मंगाते हैं और काम कराते हैं और अच्छा खासा इनकम करते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। सिर्फ कतर ही नहीं बल्कि गल्फ़ की हर एक कंट्री में मुस्लिम और नॉन मुस्लिम में कोई फ़र्क नहीं है, सबको एक समान देखा जाता है। अब हम चलते हैं अगले सवाल की जानिब। अगले सवाल में एमडी कलीम ने लिखा है, कतर का अमल सर्विस कंपनी के बारे में डिटेल से बताइए sir, I am from Nepal.
देखिए, इस तरह का जो सवाल करते हैं ना, कंपनी में फ़लाँ कंपनी किस तरह है, इसके बारे में डिटेल से बताइए। तो दोस्तों, इस तरह का जो सवाल होता है, इस सवाल का जवाब आपको कोई भी सही से नहीं दे सकता है। यहाँ तक कि वो जो वहाँ का जो मिनिस्टर होता है, अगर उससे भी अगर आप पूछ लेंगे अचानक, तो वो भी आपको इस सवाल का जवाब नहीं दे पाएगा। उसको भी इस सवाल का जवाब जानने के लिए उसको भी स्टडी करना पड़ेगा। कतर में दस हज़ार से ज़्यादा कंपनियाँ हैं। अब किसी एक कंपनी के बारे में बताना ये तो बड़ा मुश्किल है। मान लीजिए मैं अलखोर में काम करता था तो अलखोर में आजू बाजू में दो चार दस कंपनी उसके बारे में बता सकता हूँ, लेकिन जो दोहा की कंपनी है, दूसरी दूसरी जगह कंपनी, उसके बारे में मैं कैसे बता सकता हूँ। तो इस तरह का सवाल का जवाब जो है, जो उस कंपनी में काम कर चुका है वही दे सकता है, दूसरा और कोई आपको इस सवाल का जवाब नहीं दे सकता है। अगले सवाल में करण चौहान ने लिखा है कि बिजनेस वीज़ा वाले का कोविड नाइन्टीन वैक्सीन हो गया है, लेकिन सर्टिफिकेट नहीं दिखा रहा है, एहतराज़ भी चेंज नहीं दिखा रहा है। दोस्तों, इस प्रॉब्लम को हल करने के लिए आपको वन सिक्स ट्रिपल ज़ीरो पर फ़ोन करना पड़ेगा। वहाँ जो ministry of public health Qatar है उससे आपको कांटेक्ट करना पड़ेगा, आपको वहीं से हेल्प मिल सकता है। अगले सवाल में एम ओ मेराज ने लिखा है, कतर का न्यू वीज़ा चालू है इंडिया वालों के लिए, प्लीज़ रिप्लाई। आप कभी जवाब नहीं देते। लखनऊ में वीज़ा मंगा सकते हैं या दिल्ली से काम हो जाएगा, प्लीज़ रिप्लाई। जी हाँ, इंडिया वालों के लिए कतर का वीज़ा ओपन है और इंडिया में जो सात वीज़ा सेंटर है, कतर वीज़ा सेंटर, वो जो है सातों वीज़ा सेंटर ओपन है। तो इससे पता चल रहा है कि कतर का वीज़ा ओपन है और फ़्लाइट भी चालू है। जब कतर का वीज़ा बंद हो जाएगा और फ़्लाइट भी बंद हो जाएगा तो कतर वीज़ा सेंटर फिर किस काम के लिए रहेगा, वो उसको भी बंद करना पड़ेगा। आपका अगर वीज़ा निकलता है तो आपके नज़दीक में कौन सा कतर वीज़ा सेंटर है उसमें जाकर के आप मेडिकल करवा लीजिए। कंपनी को बोलिए इसमें जो है आपको अपॉइंटमेंट देने के लिए। अगले सवाल में नागेश्वर यादव ने लिखा है कि वीज़ा चेंज होता है लेबर से ड्राइवर। जी हाँ, बिल्कुल चेंज होता है। लेबर से आप ड्राइवर अपना प्रोफेशन चेंज करवा सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अगर आपके पास में सर्टिफिकेट है तो ये काम जल्दी हो जाएगा, बिना सर्टिफिकेट के थोड़ा सा लेट भी लग सकता है। अब हम चलते हैं अगले सवाल की जानिब। अगले सवाल में तमीम तमीम ने लिखा है, अस्सलाम वालेकुम भैया, मेरी एंट्री परमिट निकाल के दे सकते हैं प्लीज़। देखिए, आपको आपका जो है एंट्री परमिट है सिर्फ आपकी कंपनी निकाल के दे सकती है और कोई दूसरा निकाल के नहीं दे सकता है। तो आप जो है किसी एजेंट के चक्कर में मत पड़िए, आपका पैसा बर्बाद हो सकता है। आप अपनी कंपनी से बात कीजिए, कंपनी वाला आपको एंट्री परमिट निकाल करके देगा। अगले सवाल में G V V G G F V V C ने लिखा है कि अरे असलम भाई, कोलकाता का मेडिकल चालू है कि नहीं? जी हाँ, कोलकाता का कतर वीज़ा सेंटर चालू है, वहाँ पर काम हो रहा है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अगले सवाल में देव भाटी ने लिखा है, ऑफर लेटर में सिग्नेचर करने के बाद कितना दिन बाद वीज़ा आता है? देखिए दोस्तों, ऑफ़र लेटर अलग चीज़ है और वीज़ा अलग चीज़ है। ऑफ़र लेटर में साइन करने का मतलब ये नहीं हुआ कि आपका वीज़ा पक्का आ जाएगा।
बल्कि आप ये समझ लें कि एक ऑफ़र लेटर के ज़रिए आपकी और कंपनी के बीच में एक कुछ बातचीत हो रही है, बस उतना ही है। वीज़ा निकालने के लिए आपकी कंपनी को कतर गवर्नमेंट को ऑनलाइन एप्लीकेशन देना पड़ता है, तो वो एप्लीकेशन एक्सेप्ट होने के बाद में आपका वीज़ा निकलता है। और वीज़ा एप्लीकेशन जो डालते हैं उस वक्त ऑफ़र लेटर का कुछ काम नहीं होता, वहाँ पर पूछा भी नहीं जाता है कि इसको जो अटैच करना है या नहीं करना है। तो कतर का वीज़ा और ऑफ़र लेटर ये दो, इस दोनों में जो है कोई ख़ास रिलेशन नहीं है, दोनों का जो है दोनों अलग अलग चीज़ है। अगर आपका वीज़ा आने में लेट हो रहा है तो आप जो है इस बीच में दूसरी कंपनी से भी आप बात कर सकते हैं वीज़ा के लिए। अगले सवाल में मोहम्मद फिरदौस अत्तारी ने लिखा है कि sir Doha Qatar new visa में जाना है मुझे, तो क्या वैक्सीन लगाकर जाना ज़रूरी है या नहीं? सर प्लीज़ बताएं। फ़्लाइट न्यू वीज़ा ओपन है इंडिया से दोहा कतर, प्लीज़। देखिए, कतर जाने के लिए वैक्सीन लगाना ज़रूरी नहीं है। अगर आप बिना वैक्सीन के जाते हैं फिर भी कोई मसला नहीं है। आपको जो है जाने के लिए वीज़ा चाहिए कतर का और वहाँ पर आपको 10 दिन के लिए क्वारंटीन चाहिए, बस इतना ही, इतनी चीज़ काफ़ी है। और बाकी काम जो भी आपके मुल्क में होगा, जैसे इमिग्रेशन होगा तो वो करवा लें, तो बस उसके बाद में आप जा सकते हैं। पीसीआर टेस्ट का नेगेटिव सर्टिफिकेट भी आपको जो है साथ में रखना ज़रूरी होगा। अगले सवाल में नागेंद्र प्रसाद ने लिखा है कि मुझे कब तक वैक्सीन मिल जाएगा, मेरा उम्र बयालीस बरस हो गया है, क्या करना पड़ेगा, मैं रजिस्ट्रेशन भी कर लिया हूँ। देखिए, अगर आपको अभी तक वैक्सीन नहीं लगा है तो वन सिक्स ट्रिपल ज़ीरो पर फ़ोन कीजिए, तो इस पर कॉल करने के बाद जो आपको डायरेक्शन मिलेगा उस हिसाब से आप काम कीजिए। या इस पर अगर फ़ोन नहीं लगता है तो वन ज़ीरो नाइन पर भी आप कॉल करके हेल्प ले सकते हैं। एक और सवाल कुछ नेपाली भाइयों ने पूछा है कि असलम भाई, मैं कतर से छुट्टी में नेपाल आया था और बीच में फ़्लाइट जो है बंद होने की वजह से मैं नहीं जा पाया, तो अभी मेरा इकामा भी एक्सपायर हो गया है और मेरा एंट्री परमिट वो भी एक्सपायर हो गया है, क्योंकि अभी जो एंट्री परमिट निकलता है और लोग जो आते हैं तो साथ साथ में वो एंट्री परमिट लेकर के आते हैं, तो इन लोगों का एंट्री परमिट छः महीना का होता है। या अगर ये कि इकामा अगर पहले एक्सपायर होने वाला हो छः महीना से, तो एंट्री परमिट भी इकामा के साथ साथ में होता है। तो ऐसे लोगों से कहना चाहूँगा कि आप अपनी कंपनी से बात कीजिए, कंपनी वाले आपके लिए एंट्री परमिट का इंतज़ाम करेंगे। एंट्री परमिट अगर अरेंज हो गया तो फिर आप कतर जा सकते हैं, अगरचे आपका इकामा एक्सपायर हो गया है, कोई परेशानी की बात नहीं है। तो दोस्तों, यही थी आज की वीडियो, उम्मीद करता हूँ पसंद आई होगी। कतर के बारे में इसी तरह की जानकारी, इसी तरह की वीडियो देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। बहुत बहुत शुक्रिया।